ओके स्टूडेंट्स, आज हम लोग ICSE Class 8 Biology का circulatory system chapter का पार्ट थ्री पढ़ने वाले हैं। अगर आप लोग प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। सो let's start. तो इस पार्ट में हम लोग Pacemaker के बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो हम लोग देख लेते हैं Pacemaker क्या होता है। So the contraction and relaxation of the heart muscles और the cardiac muscles, ठीक है, हम लोग का जो हार्ट मसल्स होता है उसे हम लोग कार्डियक मसल्स भी कहते हैं, ठीक है, is due to a electro electric impulse which originates in a node called S A node. देखो अब असल में क्या हो रहा है, हम लोग को पता है कि हम लोग का जो हार्ट है, हम लोग का जो हार्ट है वो हार्ट बीट करता है, ठीक है, मतलब हम लोग का जो हार्ट है it beats, ठीक है, और वो एक रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन के कारण होता है, ठीक है, माने वो, वो क्या हो रहा है ना कि एक प्रॉपर टाइम इंटरवल के साथ वो बीट कर रहा है, ठीक है, तो वो जो हार्ट बीट हो रहा है वो पूरे लाइफ टाइम तक हो रहा है, ठीक है, विदाउट गेटिंग टायर्ड। हम लोग का जो हार्ट मसल्स है वो कभी टायर्ड नहीं होता है, ठीक है, it contracts and relaxes throughout our life time. तो ये जो बीट हो रहा है ये किसके कारण हो रहा है, तो देखो एक प्रकार का टिश्यू है जो हार्ट में पाया जाता है, उसे हम लोग कहते हैं एस ए नोड, ठीक है, साइनो एट्रियल नोड, इसे हम लोग साइनो एट्रियल नोड भी कहते हैं और एस ए नोड भी कहते हैं, ठीक है। ये कहाँ पर लोकेटेड है, it is located in the upper right corner of the right auricle. हम लोग को पता है this is our right auricle, okay, ये हम लोग का राइट ऑरिकल, और इसी का जो राइट साइड में मान लो कि this is the location, okay, on an approximately this is the location of the, uh, S A node, ठीक है। तो ये एस ए नोड का लोकेशन और ये एक ऐसा प्रकार का टिश्यू है जो हम लोग को हार्ट बीट करने में मदद करता है, ठीक है, and that's why it is also called the natural pacemaker of the heart, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि ये एस ए नोड ठीक से काम नहीं करता है, जिसके कारण आर्टिफिशियल Pacemaker भी लगाए जाते हैं हार्ट में, so as to make the heart beat, okay. अब हम लोग एक और चीज़ देखेंगे, हम लोग तो डबल सर्कुलेशन के बारे में प्रीवियस पार्ट्स में पढ़ चुके हैं, ठीक है, कि हम लोग का जो हार्ट में ब्लड सर्कुलेशन है वो कैसे होता है, ठीक है। अब देखो उस ब्लड सर्कुलेशन के दौरान हम लोग के हार्ट में कुछ valves प्रेजेंट है, ठीक है, जो ओपन और क्लोज होते हैं, ठीक है। अब वो क्या क्या है पहले हम लोग वो समझ लेते हैं। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पे दो प्रकार के valves प्रेजेंट है between the auricle and the ventricle, that is ये जो वेल्व है इसे हम लोग ट्राइकस्पिड वेल्व कहते हैं, ठीक है, और ये जो वेल्व है इसे हम लोग बाइकस्पिड वेल्व कहते हैं, ठीक है। तो ये दो प्रकार के valves है, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वेल्व, जो कि ऑरिकल एंड वेंट्रिकल के बीच में पाए जाते हैं, ठीक है। और भी दो प्रकार के valves है, that is the semilunar valves जिसे हम लोग कहते हैं। वो सेमी लूनर valves आप यहाँ पे देख सकते हैं, this is the semilunar valve, इसे हम लोग पल्मोनरी Pulmonary semilunar pulmonary semilunar valves भी कह सकते हैं। ओके, तो this is the pulmonary semilunar valve. क्यों पल्मोनरी सेमीलूनर वाल्व कह रहे हैं? क्योंकि देखो ये जो वाल्व है it is present in the pulmonary artery, ठीक है। अब ये जो पल्मोनरी आर्टरी है ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स तक लेके जा रहा है, ठीक है, and it is present over there. उसके बाद एक और वाल्व है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, this one, this is our aortic, aortic semilunar valve, ठीक है, एओर्टिक सेमीलूनर वाल्व। क्यों? Because it is present in the aorta region, ठीक है, it is present in the aorta region, इसीलिए हम लोग इसको एओर्टिक सेमीलूनर वाल्व कहते हैं, ठीक है। तो हम लोग देख लिए टोटल फोर वाल्व्स प्रेजेंट है। अब देखो क्या हो रहा है, तो जनरली फर्स्ट क्या होता है ना, ये जो एओर्टिक सॉरी ये जो ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व्स है, ठीक है, ये फर्स्ट ओपन रहता है। क्यों ओपन रहता है? क्योंकि फर्स्ट में क्या हो रहा है, जो राइट एंड लेफ्ट ऑरिकल है it contracts to send the blood into the right and left ventricle. तो ब्लड जो है वो राइट ऑरिकल से राइट वेंट्रिकल में आएगा ना, तो फॉर that reason ये जो ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व है ये ओपन रहता है, बट ये जो सेमीलूनर वाल्व है ये क्लोज रहता है, ठीक है। अब देखो जब वेंट्रिकल फुल हो चुका है, वेंट्रिकल में जब ब्लड आ चुके हैं, ठीक है, राइट वेंट्रिकल में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है और लेफ्ट वेंट्रिकल में ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ठीक है। तो अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है, जिसके कारण ये जो ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वाल्व है ये क्लोज हो जाते हैं, ठीक है, और ये जो सेमीलूनर वाल्व है दे ओपन, ठीक है, ताकि वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो लंग्स में और ऑल ओवर द बॉडी में जा सके, ठीक है। राइट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स में चले जाते हैं और लेफ्ट वेंट्रिकल से जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये ऑल ओवर द बॉडी चले जाते हैं थ्रू द एओर्टा, ठीक है। So the semilunar valves are open and tricuspid and bicuspid valve closes. The blood is transported from right and left ventricle to lungs and all over the body respectively, ठीक है। तो इस प्रकार से valves जो है वो ओपन और क्लोज होते हैं। फर्स्ट में क्या हो रहा है, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड ओपन है ताकि ऑरिकल से ब्लड जो है वो वेंट्रिकल्स में आ सके, ठीक है। और उसके बाद क्या हो रहा है, ये जो ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड है ये बंद हो जाते हैं और जो सेमीलूनर वाल्व्स है ये ओपन हो जाते हैं ताकि वेंट्रिकल से ब्लड अपने रीजन में पहुंच सके to the lungs and all over the body respectively, okay. तो चलो नेक्स्ट हम लोग जो देखेंगे that is the blood groups. आप लोग को पता ही होगा कि हम लोग डिफरेंट पर्सन के डिफरेंट blood groups होते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंट blood groups कैसे डिफरेंट हो रहा है वो हम लोग समझ लेते हैं। तो देखो कोई एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था कार्ल लैंडस्टीनर, ठीक है। तो कार्ल लैंडस्टीनर ने बहुत सारे डिफरेंट प्रकार के ब्लड ग्रुप को आइडेंटिफाई किया था on the basis of different proteins, ठीक है। कुछ प्रोटीन्स होते हैं जो कि रेड ब्लड सेल के सरफेस पे पाए जाते हैं जिसे हम लोग एंटीजेंस कहते हैं। तो on the basis of that antigens Karl Landsteiner ने आइडेंटिफाई किया कि डिफरेंट पर्सन में डिफरेंट प्रकार के ब्लड ग्रुप पाए जा रहे हैं, ठीक है। तो देखो हम लोग डिफरेंट Blood groups को on the basis of antigens separate करेंगे। कैसे? तो जिस ब्लड ग्रुप, जिस आरबीसी में एंटीजन ए पाए जाएँगे, ठीक है, मान लो कि ये एंटीजन ए है, इसका कुछ एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक होगा, ठीक है, which differs from the antigen B. तो अगर किसी आरबीसी के सरफेस में एंटीजन ए पाए जा रहे हैं, इसका मतलब उस इंसान का जो ब्लड ग्रुप है दैट इज ए, ठीक है। अब देखो ये जो ब्लड ग्रुप ए वाला आदमी है वो किसे डोनेट कर सकता है? He can donate blood to a person having a blood group A and A B, ठीक है। और ये किससे रिसीव कर सकता है? He can receive blood from a person having blood group A and O, ठीक है। सिमिलरली बी ब्लड ग्रुप के पास बी एंटीजन प्रेजेंट है और ये बी और ए बी को डोनेट कर सकता है और बी और ओ से रिसीव कर सकता है, ठीक है। ए बी ब्लड ग्रुप जो है, ए बी ब्लड ग्रुप के पास दोनों एंटीजन प्रेजेंट है, ए एंड बी, जिसके कारण ये सिर्फ ए बी को ही दे सकता है, ठीक है, ये सबको नहीं दे सकता। He can only donate the blood to A B and he can receive from any one, ठीक है। ए बी ब्लड ग्रुप जो है ना, ये किसी से भी रिसीव कर सकता है, इसीलिए ए बी को हम लोग यूनिवर्सल रिसिपेंट कहते हैं, ओके। उसके बाद जो है O blood group, O blood group के पास कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, जिसके कारण ओ ब्लड ग्रुप किसी को भी डोनेट कर सकता है, ओके। इसीलिए हम लोग ओ को यूनिवर्सल डोनर भी कहते हैं और ओ जो है वो सिर्फ ओ से ही रिसीव कर सकता है, ठीक है। तो देखो there are two types of antigens, A and B, ठीक है। यही दो एंटीजन के बेसिस पे हम लोग ब्लड ग्रुप्स को डिफ्रेंशिएट किए, क्योंकि ओ ब्लड ग्रुप जो है उसके पास कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं रह सकता, वो किसी को भी डोनेट कर सकता है, ठीक है। और ए बी ब्लड ग्रुप जो है, ए बी के पास दोनों ही एंटीजन प्रेजेंट रहते हैं, ए एंड बी, ओके। तो इसी से हम लोग का ये पार्ट खत्म हो चुका है। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग हार्ट रिलेटेड कंडीशंस के बारे में पढ़ेंगे, जो इस चैप्टर का लास्ट पार्ट होगा। So thank you for watching, we will meet in the next video.